श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, सुप्रभात। तो मॉर्निंग का साढ़े पाँच साढ़े पाँच नहीं बजा है दोस्तों, पाँच बजकर दस मिनट हो रहे थे और मैं आई थी छत। तो ये प्यारा सा व्यू आप सभी से शेयर की हूँ। और कोई भी हम त्यौहार करते हैं तो नियम बोलते हैं ना कि सुबह मॉर्निंग को ही उठ के उनकी तैयारी करनी चाहिए और सुबह जितना जल्दी हो पूजा कर लेना चाहिए। तो बस यहाँ पे सभी लोग सुबह जल्दी ही उठ जाते हैं क्योंकि गांव का ही माहौल ऐसा ही होता है, बच्चे बूढ़े सभी लोग उठ जाते हैं। तो मैं भी उठ गई थी और ना यहाँ पे मैं आप सभी से व्यू शेयर कर रही हूँ। काफ़ी सुंदर सा व्यू दिख रहा था छत से और पास में ही तालाब है, छोटी सी तालाब है जो हमारे छत से दिख जाती है। तो यहाँ वही मैं आप सभी से शेयर कर रही हूँ। और थर्मल और टाइटल देख के पता चल ही गया होगा कि मैं आज आप सभी से पशुपति व्रत की सुबह की सरल विधि दिखाऊंगी, बताऊंगी आप सभी से और क्या खाना चाहिए दिन भर की में, तो वही मैं आप सभी से शेयर करूंगी। तो मॉर्निंग का यहाँ मैं नीचे आ गई थी और काफ़ी उजाला भी हो गया था, मतलब धीरे धीरे उजाला हो रही थी, लेकिन सूर्य देवता नहीं निकले हैं। और यहाँ पे मैं आप सभी को बजरंगबली का झंडा दिखा रही हूँ। तो मॉर्निंग का समय है और हमारे घर के कबूतर भी ना चार बजे से ही कुटुर कुटुर स्टार्ट हो जाते हैं। यहाँ पक्षियाँ भी जल्दी ही उड़ जाती हैं। तो बस सारा काम धाम होने के बाद पूजा की तैयारी करेंगी। तो पूजा की थाली रेडी हो चुकी थी, हम लोग स्नान कर लिए थे, मम्मी भी स्नान कर ली थी और मम्मी कर रही है पशुपति व्रत। तो ये दूसरा सोमवार है और ये पशुपति व्रत पाँच सोमवार का होता है, आप किसी दिन भी कर सकते हो। सुबह की थाली एकदम सिंपल सी थाली होती है बाबा भोले की। तो बस बाबा भोले भोले ही होते हैं, उनको जो भी आप प्यार से दो ना वो स्वीकार करते हैं। तो बस पशुपति व्रत की सुबह की थाली में देख सकते हो अरवा चावल यानी वाइट चावल है, अबीर, कुमकुम, रोड़ी मतलब रोड़ी और पीली चंदन, कपूर, चरणामृत, जल और मिश्री, जो भी आप इच्छा अनुसार ले सकते हो, और फूल बेलपत्ती। तो फूल बेलपत्ती पॉली बैग में इसलिए मम्मी डाली थी क्योंकि ना वो मुरझाए नहीं, क्योंकि पशुपति व्रत शाम की भी पूजा होती है, शाम की थाली आती है, वही रिटर्न थाली जो सुबह होती है ना वही थाली शाम को भी आती है। तो शाम की भी कुछ अलग नियम होते हैं। बस सुबह की थाली में सिंपल सा वही थाली वही रहेगा, बस थोड़े से शाम को अलग दिए लगते हैं और मीठा कोई हलवा चढ़ता है। तो मैं आप सभी से सुबह की पूजा विधि शेयर कर रही हूँ। पशुपति व्रत की सिंपल सी सरल पूजा होती है सुबह की। जैसे आप रेगुलरली कभी मंदिर जाओ ना, जैसे आप बाबा को जल अर्पित करते हो, फूल बेलपत्ती देते हो, वैसे ही भगवान को अर्पित करना है, श्रृंगार करनी है उनकी, जो भी आप भगवान को प्रसाद लगा सकते हो। बाबा को तो जल प्रिय होते हैं, बस बाबा जल के ही जल बाबा को दे दो ना, बाबा उन्हीं में खुश हो जाते हैं। बाबा भोले को बस जल ही काफ़ी प्रिय होती हैं। और बेलपत्ती तो बस बेलपत्ती बेलपत्ती फूल वही सब रहेगी, वो रिटर्न शाम को वही आएगी, इसलिए पॉली बैग में डाल दिया गया, डाली थी मम्मी क्योंकि वो मुरझाएगी नहीं। तो बस यहाँ पे मम्मी पूजा कर रही है, बाबा जी की मतलब शिव, शिवलिंग को धो ली थी मम्मी, अच्छा से स्नान करवा दी थी। उसके बाद यहाँ पे एक लोटा जल अर्पित कर रही हैं और बाबा के आ, बाबा के शिव शिवलिंग पर ही ने उनके पास सारे परिवार विराजमान होते हैं। तो दाहिने भाग में गणेश जी हैं और बाएं में कार्तिकेय जी और बीच में उसकी छोटी पुत्री अशोक सुंदरी का होता है। और जो होते हैं ना बीच में गोल चक्र वो होती हैं माता गौरा का, गौरी माँ दुर्गा पार्वती का हस्त कमल और बीच में बाबा भोलेनाथ। तो बाबा के पूरा परिवार उनके शिवालय शिवलिंग पे ही होती है। तो बस बाबा के आप एक लोटा जल बाबा को दो ना तो वो पूरे परिवार उनको स्वीकार करते हैं। तो बस बाबा के ये पशुपति व्रत के कुछ ऐसे छोटे छोटे नियम होते हैं ना, सिंपल सी पूजा होती है, बस थाली सिंपल सी लगती है और पूजा विधि आप जैसे करते हो ना उसे ही करना है। बाबा को स्नान जल से करवाना है, पंचामृत हो तो पंचामृत ले जा सकते हो, नहीं तो बाबा जल में ही खुश हो जाते हैं। तो बस मम्मी यहाँ पे जल चढ़ाने के बाद उसके बाद यहाँ पे मम्मी पंचामृत से स्नान करवा दी हैं। और मैं आप सभी से बताती हूँ, ये मंदिर में पहली बार फर्स्ट टाइम आई हूँ, क्योंकि ना मेरे मायके के जो मैं हमारे बचपन से जो मंदिर को हम लोग पूजा करते थे ना वो अभी खंडित है, क्योंकि अभी उनका न्यू निर्माण होने वाला है। तो मंदिर बनने में थोड़ा सा लेट तो हो ही जाता है ना, इसलिए ये थोड़ी सी दूर में है ये मंदिर। तो मैं मम्मी के साथ आई थी और मम्मी बोलते हैं ना भक्त जहाँ होना तो बाबा को कहीं ना कहीं ढूंढ ही लेते हैं। तो थोड़ी सी दूर है हमारे गांव से, तो बस यहाँ पे आए हैं मम्मी के साथ मैं भी। तो पशुपति व्रत जब भी कोई करो ना तो उसकी थाली अपनी ही थाली, एक थाली अलग होनी चाहिए, वो किसी से नहीं लेनी चाहिए। क्योंकि मैं यहाँ पे आई हूँ मम्मी के साथ तो मैंने अलग सा जल लिया था, अलग सी थाली ली थी, क्योंकि मम्मी को मैं मम्मी जो सामान लेके आई थी ना पशुपति व्रत की थाली में, वो थाली को मम्मी ही पूजा करेंगी। मैं उनका कोई भी भगवान जी का श्रृंगार नहीं करूँगी, क्योंकि मैं सारा कुछ अलग लाई हूँ। क्योंकि जो पशुपति व्रत करते हैं ना उनकी थाली एक कर रहे हो तो उनकी थाली अलग ही होनी चाहिए, वो एक थाली को दूसरे आदमी नहीं पूजा कर सकते हैं, कोई घर की कोई भी सदस्य हो। तो यहाँ पे मम्मी अपनी थाली से पूजा कर रही थी और मैं भी करूँगी, तो मैंने भी जल चढ़ा दिया था, बस मम्मी चढ़ा रही थी, श्रृंगार कर रही थी, तो मम्मी के करने के बाद मैं भी कर लूँगी। तो जो भी सिंपल तरीके से हम जब शिवालय जाते हैं ना तो पूजा करते हैं ना उसी तरह करना है और बस भगवान का नाम जपना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय का जाप पंचाक्षर आप भगवान को बोलते हुए पूजा करो। और जो भी आपकी मनोकामना, जो भी आपकी इच्छा हो, जिसके लिए आप पशुपति व्रत की पूजन कर रहे हो, वो बाबा को बोलो तो बाबा ज़रूर सुनते हैं। और ये व्रत मैंने भी किया है और शाम की पूजा की मैंने संपूर्ण विधि आप सभी से शेयर किया है। आप मेरी ओल्ड वीडियो पर जाके देख सकते हो, मैंने सुबह और शाम की संपूर्ण पूजा विधि आप सभी से स्टेप बाय स्टेप शेयर किया है। तो बस यहाँ पे मम्मी ने पूजा कर ली थी और धूप बत्ती आरती हो मम्मी ने कर दिया था। और जिस बाबा ने मम्मी ने यहाँ पे नंदी के कानों में अपनी इच्छा ज़ाहिर की है बाबा को संदेश देने के लिए और मैंने भी पूजा कर लिया था। और यहाँ पे पूजा होने के बाद यही थाली शाम को भी आएंगी। तो बस यहाँ पे आप सभी बाबा का दर्शन कर लो, बाबा का आशीर्वाद ले लो, बाबा भोले भंडारी का, पशुपति बाबा का। तो बस मम्मी यहाँ घर आते ही इस थाली को फिर से वही थाली है जो भी लेके गई थी ना, वो मम्मी लेके आई है रिटर्न। तो बचा के लेके आना है आपको, शाम को कोई भी अलग थाली नहीं लगानी है और इसको अच्छे से ढक देना है ताकि इसे अच्छा सा ढका हुआ रहे और यही शाम को थाली ये जाएगी। तो बस मम्मी ने यहाँ पे ढक दिया है और मम्मी यहाँ पे कुछ देर बाद यहाँ पे मैंने फल कट कर दिया है और मम्मी दिन भर फल खाएंगी और प्रदोष काल के पूजा करने के बाद ही नमक खाएंगी। तो ऐसे ही पूजा के कुछ नियम है। प्रदोष की पूजा होने के बाद ही नमक खाने का होता है पशुपति व्रत में। तो ऐसे ही कुछ नियम होते हैं। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।